ऐसे प्रश्न की तरफ जिसकी वजह से कई घरों के अंदर टेंशन बढ़ गई है। हो सकता है कि उसके अंदर आप भी हों। आप भी हों से मतलब है कि आपके घर के अंदर भी इस बात की वजह से थोड़ी चिंता हो गई हो। चिंता क्या कि कल मोदी जी जो हैं वो गुजरात के अंदर इन्वेस्ट गुजरात है ना, गुजरात के अंदर इन्वेस्ट समिट थी, उसको संबोधित कर रहे थे। तो संबोधित करते करते उन्होंने कहा कि मैं इन्वेस्टर्स को आमंत्रित करता हूं कि वो भारत में इन्वेस्ट करें और हजारों करोड़ का एक कारोबार संभव है जिसे हम लेकर आ रहे हैं, उसे शुरू करें। कौन सा कारोबार लेके आ रहे हैं? बोले अब हम चलती हुई गाड़ी का फिटनेस चेक करेंगे कि वो सही है या नहीं, और अगर उस गाड़ी के अंदर फिटनेस में कोई दिक्कत आई तो उस गाड़ी को सीधा उठाएंगे और स्क्रैप कर देंगे, यानी कबाड़ा कर देंगे। अब आप पूछेंगे कबाड़ा कर देंगे से क्या मतलब है? कबाड़ा करने से मतलब है कि वो गाड़ी फिर आपके पास नहीं आएगी। आप सोचिए, आप सह परिवार गाड़ी में बैठ करके जा रहे हैं, आपको रास्ते में एक गाड़ी मिलती है, आपके सामने एक आर टी ओ की गाड़ी आती है, आपको रोकती है कि भैया रुकिए तो जरा। बोले हाँ। बोले लाइए इस गाड़ी को थोड़ा साइड में लाइए, इसका फिटनेस टेस्ट करना है। एक मशीन लगी हुई है, उस मशीन में आपकी गाड़ी चढ़ा दी गई, उसने चेक किया कि आपकी गाड़ी का इंजन कैसा चल रहा है, फ्यूल परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है, क्लच गियर ब्रेक कैसे चल रहे हैं, उसने चेक किया। आप सर्विस कराने की सोच ही रहे थे और आपकी गाड़ी जो है वो सर्विस मंत्रालय पहुंच गई। आपकी गाड़ी चेक हुई और पता चला कि यार भाई ये तो ज्यादा पॉल्यूशन फैला रही है। आपका चल रहा था कि यार मैं इसके अंदर कुछ करवाने वाला हूं, साइलेंसर ठीक करवा लूंगा, इंजन का काम करवा लूंगा, आप सोच रहे थे जुगाड़ करवाने की। अचानक आपको रास्ते में रोका गया, सपरिवार आपको उतारा गया कि उतरिए गाड़ी चेक करनी है। चेक करा गया और पता चला नहीं सर ये गाड़ी फिट नहीं है। बोले सर मैं फिट करा लूंगा। बोले नहीं, फिट भारत सरकार करेगी। और हां सुनिए, जाते जाते हमसे शाबाशी लेके जाना कि बहुत बढ़िया किया तुमने बेटे, शाबाश। बोले क्या करना है? बोले आपकी गाड़ी को अब हम लेकर के कबाड़ा बना देंगे। कबाड़ा बना देंगे मतलब यह हुआ कि वो गाड़ी दोबारा सड़क पर नहीं दिखेगी, उसका हम कचूमर निकाल देंगे, चूर्ण बना देंगे। यह है scrap policy. Scrap policy के अंदर गाड़ियां जो कि खटारा हो चुकी हैं उन्हें चूर्ण बनाने की नीति लाई जा रही है। इस खटारा नीति के अंदर भारत में पहले ऐसा हुआ करता था कि जो प्राइवेट व्हीकल्स हैं ये बीस साल बाद खटारा बनाए जाते थे और जो कमर्शियल व्हीकल्स हैं ये पंद्रह साल बाद खटारा बनाए जाते थे। लेकिन सरकार अब एक तूफानी आइडिया के साथ आ रही है, ये साल वाल सब हटाइए और ये फोकस करिए कि गाड़ी फिट है या नहीं। बोले चेक कौन करेगा? बोले ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर डेवलप करेंगे देश के अंदर। हर जगह हर शहर के अंदर ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर होंगे। फिटनेस सेंटर का मतलब सही भाषा में समझाऊं तो सर्विस सेंटर होंगे जो ऑटोमेटिक काम करेंगे। ऑटोमेटिक काम का मतलब यह नहीं है कि आप एक मिस्त्री से चेक करवा ले कि यार तो इसका फिटनेस चेक कर दे, गाड़ी फिटनेस है कि नहीं इसके अंदर। अब ऑटोमेटेड आपकी गाड़ी अंदर गई, वहां सब चीजें चेक वेक हुई, मशीन ने किया और करके बता दिया कि अरे सर ये तो खबर खराब हो गई। बोले कबाड़ा कर दीजिए इसे, गाड़ी का हो गया कबाड़ा और आप सहपरिवार रिक्शे में बैठ के घर आए। कारण क्या है कि आपको सरकार शाबाशी के रूप में यह कह रही है कि पंद्रह परसेंट तक आपको इंसेंटिवाइज किया जाएगा, रजिस्ट्रेशन चार्ज माफ कर दिया जाएगा।
आप जब नई गाड़ी लेने जाएंगे, अब आपकी पुरानी गाड़ी चली गई है समझे, अब आप नई गाड़ी लेने जाइए तो नई गाड़ी जब लेने जाएंगे तो आपके रजिस्ट्रेशन चार्ज को सरकार माफ करने का प्लान कर रही है। गाड़ी की कंपनियों से कहेगी कि वो पांच परसेंट तक कीमत कम कर दे और पंद्रह परसेंट तक गाड़ी की जो कबाड़ा हो गई है उस गाड़ी की कीमत को आपको दे दिया जाए। मान लीजिए गाड़ी की जो कबाड़ा हो चुकी है वो लाख रुपए की तो बची ही थी, तो पंद्रह हजार रुपए शायद आप लेके भी आ जाएं। तो ये सरकार की नीति है। और सरकार क्या कह रही है, सरकार ने अपनी स्क्रैप नीति में कहा है कि अगर कोई इन्वेस्ट करना चाहता है तो इंडिया आए। और अभी क्या हो रहा है, गुजरात के अंदर इन्वेस्ट गुजरात समिट चल रही है, जिसके तहत मोदी जी ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि भैया सुनो, बढ़िया से पैसा लगाओ, बढ़िया मार्केट आ रहा है इंडिया में। और सुन लीजिएगा, सभी लोगों से कहा जा रहा है जितना पैसा है लगा दो, या तो या तो तुम्हारा फिटनेस सेंटर खुलवा देंगे या स्क्रैप कबाड़ा करने के लिए दुकान खुलवा देंगे। इंडिया में बहुत स्कोप है, हम बढ़िया नीति लेके आ रहे हैं। तो भाई साहब, national vehicle scrap policy launch हो चुकी है तेरह अगस्त को। मोदी जी ने यह जानकारी दे दी है कि it will promote a circular economy. अब भाई साहब ये बात सुनकर के ना कईयों का दिमाग सन्ना गया। घर वाले अब घर से बाहर निकलेंगे, दो चार बाउंसर लेके निकलेंगे, बोले भाई ये बताइए कि इससे इकोनॉमी को सर्कुलेशन कैसे मिलेगा, अब ये भी बताइएगा। तो साहब अब सवाल ये है कि इकोनॉमी सर्कुलेट कैसे होगी। तो इसमें आइडिया ये है कि इकोनॉमी सर्कुलेट करने का तरीका थोड़ा तूफानी है। सर्कुलेट होने का आइडिया तूफानी इसलिए है कि आपकी पुरानी गाड़ी खत्म हो गई, अब आप क्या कीजिएगा, नई गाड़ी लेंगे कि नहीं लेंगे ना। तो नई गाड़ी लेंगे तो इससे क्या होगा, सरकार के लिए पैसा बनेगा। मतलब ये हुआ कि आप फिर से पैसा इन्वेस्ट करेंगे, इकोनॉमी ग्रो होने लगेगी। रह कहां रहे हैं आप भाई, तो आपकी इकोनॉमी में ग्रोथ आने लगेगी, यानी कि सर्कुलर इकोनॉमी होने लगेगी, आप नए इन्वेस्टमेंट की तरफ बढ़ पाएंगे। दूसरा, अब बिजली इतनी पैदा कर ली है तो बिजली का कीजिएगा क्या, तो ऐसी स्थिति में नए इलेक्ट्रिक वाहन को प्रमोट किया जाएगा। कहा जाएगा कि बेटा सुनिए, अगर आपका गाड़ी कबाड़ा हो गया है तो इलेक्ट्रिक वाहन थोड़ा सस्ते दाम पर दे देंगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल लीजिए। तो इस प्रकार से। और तीसरा, आपकी पेट्रोल डीजल की प्राइसेस वैसे ही देसी घी जितनी हो जाएंगी, तो फिर क्या कीजिएगा, आप खुद से कबाड़ा कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। तो यहां पर मोदी जी ने इन्वेस्टर समिट को अभी इनिशिएट किया है। कहां पर किया है साथियों, तो मैंने बता दिया है, यह हाल ही में तेरह अगस्त को गुजरात के अंदर शुरू किया गया है। Launch of vehicle scrapping policy today. आपको याद होगा, ये मैंने जानकारी आपको पहले भी दी थी। और क्या जानकारी थी अगर आपको याद हो तो मैंने आपको याद होगा बजट के समय भी बताया था कि सरकार का प्लान है कि बजट के अंदर स्क्रैप वाहन स्क्रैप नीति लेके आनी है। तो यहां पर देख लीजिएगा, कल लॉन्च हो चुकी है तेरह तारीख के अंतर्गत, और ये इन्वेस्टर समिट चल रही थी गुजरात में, वहां के माध्यम से यहां पर मोदी जी ने कहा कि I would request our youth and startups, मैं नौजवानों से और स्टार्टअप करने वालों से कहूंगा कि भाई आप जल्दी से आप लोग पैसा लगाएं और बढ़िया से देश के अंदर इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस पाएं, ठीक है ना। तो ये सारी जानकारी है, तो गलती से भी ये गलतफहमी मत पाल लीजिएगा कि ये केवल गुजरात में लागू होगी, बेटा ये सब जगह लागू होने वाली है।
है ना। जैसे कि आपने सुना होगा उज्ज्वला स्कीम लॉन्च यू पी से हुई थी, लेकिन पूरे देश में हुई थी ना, ऐसी ही ये गुजरात से लॉन्च हुई है, लेकिन काम सब में करेगी, ठीक है। चलिए, तो अब मैं आपको ना कुछ इस प्रकार के कबाड़ा दिखा देता हूं। आपकी गाड़ियां जो हैं हो सकता है ऐसी कबाड़े के ढेर में पड़ी हुई दिखें, आप इनमें से पहिया ही निकाल पाएंगे, बाकी कुछ कर नहीं पाएंगे। एनीवे, फिलहाल के लिए बड़ा सवाल यह बनता है कि जो अनफिट व्हीकल हैं वो इस प्रकार से कबाड़े के अंदर रख दिए जाएंगे, सेट कर दिए जाएंगे, जमा दिए जाएंगे। तो बड़ा सवाल यह है कब से होने वाला है सर, थोड़ा बता दीजिए। तो देखिए, नितिन गडकरी जी की अगर बात माने तो नितिन गडकरी जी ने कहा है कि पंद्रह साल बाद वाले तो कमर्शियल व्हीकल और पर्सनल व्हीकल बीस साल वाले। देखिए क्या है ना जी कि मुझे इसके बारे में जितनी जानकारी जहां जहां से मिली मैं वो सारी पढ़ा देता हूं। इसमें इनका कहना है कि will be seized by the government, मतलब यह हो गया जिन गाड़ियों को पंद्रह साल से ऊपर हो गया है, कमर्शियल व्हीकल, ट्रक हुआ, बस हुआ, जीप, जोंगा, जो कि सवारी ढोते थे, अगर उन्हें पंद्रह साल से ऊपर हो गया है तो उन्हें तो रास्ते में पकड़ करके ही बंद कर दिया जाएगा कि तुम चलो अंदर, ठीक है। अच्छा, दूसरा, जिनका प्राइवेट व्हीकल है, जैसे निजी car, आपकी खुद की पर्सनल car है, तो उसको बीस साल होते ही अंदर डाल दिया जाएगा, बेटा तुम्हें तो मतलब ही नहीं है चलने का, ठीक है। तो दो काम तो ये हो गया। If they fail to pass the test, इनका एक फुल बॉडी चेकअप होगा और उस फुल बॉडी चेकअप के अंदर अगर ये पास नहीं हो पाए फिटनेस टेस्ट के अंदर, तो ये काम कर दिया जाएगा। बाय the way, आपको इन्फॉर्म कर देता हूं मैं, आपके मन में क्यूरोसिटी होगी कि कब तक चलेगा सर, ये बता दीजिएगा। तो साथियों, यहां पर कमर्शियल व्हीकल जो है वो अप्रैल दो हज़ार तेईस के बाद में फिटनेस टेस्ट पास करने जरूरी होंगे। दो हज़ार तेईस के अंदर फिटनेस टेस्ट पास करने जरूरी होंगे। वहीं पर जो मतलब जो प्राइवेट व्हीकल्स हैं ये जून दो हज़ार चौबीस के बाद फिटनेस टेस्ट पास करेंगे, यानी कि तब तक आप ठंडी सांस ले सकते हैं। मान लीजिए आपकी गाड़ी गाड़ी एकदम बॉर्डर पर ही चल रही है, जिनके पंद्रह साल अभी पूरे हो गए हैं जिनकी गाड़ी को, वो थोड़ा सा और खुश रह सकते हैं कि आपको एक दो साल की मोहलत और मिल गई है, ठीक है ना। अच्छा, अब आप में ना एक क्यूरोसिटी बनेगी, और वो क्या बनेगी, गुरुजी एक बात बताइए, हमने विंटेज car देखी थी, विंटेज car का मतलब अंग्रेजों के समय की car देखी थी, उसको कहां छुपाना पड़ेगा सर, ये तो मुसीबत हो जाएगी है। वो सौ सौ साल पुरानी car लिए लोग घूम रहे हैं, विंटेज car बनाए हुए घूम रहे हैं, जिनका हैंडल भी बाएं हाथ की तरफ है सर, चलते भी हैं तो ऐसा लगता है जैसे सिगड़ी जल रही है, उसका क्या कीजिएगा, उनकी तो बहुत तगड़ी रेल बन जाएगी। सरकार ने उन्हें एग्जम्प्ट कर दिया है। एग्जम्प्ट का मतलब हुआ कि नहीं, तुमको छोड़ दे रहे हैं, बाकी सबका कबाड़ा कर देंगे, समझे। आप अगर अड़ गए कि नहीं मैं तो मेरी car को, मेरी मातुली को मैं चाहता हूं कि ये आने वाले समय पर विंटेज car बने, तो फिर हो सकता है कि आपको थोड़ी सी फरियाद मान ली जाए कि मैं चाहता हूं सौ साल बाद मेरी गाड़ी देखी जाए, वो बात अलग हो जाएगी, ठीक है। तो ये सरकार करने जा रही है, तो बधाई हो साथियों।
दूसरी बात यह है कि इस व्हीकल टेस्टिंग पॉलिसी के अंतर्गत ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर पर यह कार्य किया जाएगा, यानी मशीन खुद से चेक करेगी कि आपका व्हीकल बचा या नहीं बचा। इसके तहत कहा जा रहा है कि पच्चीस परसेंट तक की आपको स्क्रैप किए गए व्हीकल के ऊपर एक मतलब फीस का वेवर दिया जाएगा, रजिस्ट्रेशन फीस माफ कर दी जाएगी, आपकी गाड़ी का जो रजिस्ट्रेशन चार्ज है उसको माफ कर दिया जाएगा। अर्थात आप लोग जैसी कोई बड़ी गाड़ी खरीद के लाते हैं, अब मेरे दिमाग में आइडिया ये चल रहा है कि अगर मान लीजिए कि एक मारुति आठ सौ परचेज की जाए अभी ठीक ठाक से मौसम में, है ना, बीस साल जिसके होने वाले हों, हजार मतलब पचास एक हजार में मिल जाए, पता नहीं अब इसके बारे में कितनी सही है जानकारी नहीं है। अब मान लीजिए मुझे नई गाड़ी लेनी है, अब पता चल रहा है कि मैं एक पचास साठ लाख की car खरीदने जाऊं, अभी मैं मारुति ले आऊं और मारुति ले जा करके वहां पर बीस साल पूरे होने के उपलक्ष्य में उसका स्क्रैप करा दूं। स्क्रैप कराने के बाद में मैंने एक सर्टिफिकेट प्राप्त कर लिया कि इसका रजिस्ट्रेशन फ्री किया जाएगा। अब मैं उसे लेकर के पहुंचता हूं ऑडी के शोरूम में। ऑडी के शोरूम में कहता हूं कि भाई मैं अपना पुराना व्हीकल स्क्रैप करके आया हूं, नया व्हीकल दे दो। मैं उस नए व्हीकल के ऊपर पांच परसेंट तो रेट में वहीं बेनिफिट पा लिया। उसके बाद में उसको रजिस्ट्रेशन कराने ले गया। आर टी ओ वालों का रजिस्ट्रेशन भी बहुत महंगा होता है भाई, तीन चार लाख रुपए तो आर टी ओ वाला ही ले लेता है पचास साठ लाख की गाड़ी के ऊपर, तो भाई वहां से माफ करा लिया। मुझे लगता नहीं है कि ऐसी गलती होगी, कुछ ना कुछ तो अलग विकल्प निकलेंगे, या तो जो बेचोगे वैसा ही परचेज करोगे। कुछ तो सरकार शायद इसमें ज्यादा स्पष्टीकरण देगी, नहीं तो भाई साहब मार्केट में से सरकार बाद में स्क्रैप हटाएगी, हम जैसे लोग पहले ही स्क्रैप खरीद के बैठ जाएंगे, कबाड़ा व्यापारी हो जाएंगे, समझे। तो उम्मीद है आपको यह बात समझ में आ गई होगी। सरकार का कहना है कि इससे सर्कुलर इकोनॉमी हो जाएगी, बढ़िया से पैसा घूमेगा, क्योंकि इसकी वजह से नई गाड़ियां मार्केट में आएंगी, पॉल्यूशन कम हो जाएगा, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की सेल बढ़ जाएगी, नए व्हीकल्स जो हैं वो मार्केट में आने लगेंगे। कबाड़ा दूर होने से मार्केट के अंदर नई गाड़ियों के निर्माण के अंदर ऑटोमेटिव जो व्हीकल है, ऑटोमेटिव इंडस्ट्री जो है उसको बड़ा फायदा होगा, ऐसा सरकार का मत है। तो भैया हमने बता दिया है ये इको फ्रेंडली कार्यक्रम सरकार करने जा रही है और इसकी वजह से वेस्ट से वेल्थ बनाई जाएगी, यानी कचरे से धन बनाया जाएगा, कबाड़ी किंग बनाया जाएगा। कल रविवार है और कल रविवार के उपलक्ष्य में, स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में शायद हमारी वहां पर क्लास भी नहीं होती है। ऐसी स्थिति में आप लोगों को पहले ही स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। विचारों से स्वतंत्र रहें, किसी भी प्रकार से किसी अन्य के विचारों को अपना विचार बनाने से पूर्व पूरी तरह सुनिश्चित कर लें कि ये आप ही हैं जो किसी अन्य के विचारों से सहमत हो रहे हैं, है ना। तो पहली स्वतंत्रता वैचारिक स्वतंत्रता आपके पास रहे। हमारा देश इसी प्रकार से किसी प्रकार के बंधनों में युक्त ना हो। हमारे देश के अंदर आप जैसे युवा, आप जैसे कौशल युक्त व्यक्ति इस देश को ऊंचाइयों तक ले जाने के अंदर जितना सार्थक प्रयास हो सके वो करें। मेरा आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाओं के साथ, बहुत सारे मतलब खुशियों के साथ अपने देश की स्वतंत्रता दिवस के पूर्व दिवस पर बहुत सारी शुभकामनाएं। साथियों, यदि आप चाहते हैं unacademy पर हमारे साथ पढ़ना तो मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके आप unacademy पर मेरे साथ पढ़ सकते हैं।
एस एस सी कैटेगरी के अंदर मेरे द्वारा फाउंडेशन बैच लिया जा रहा है। unacademy पर एस एस सी के अंदर बेहतरीन ऑफर चल रहे हैं। अट्ठावन सौ पचास रुपए में आपको एक साल के सब्सक्रिप्शन के साथ तीन अतिरिक्त महीने का सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है। वहीं सात हजार रुपए के सब्सक्रिप्शन के साथ छह अतिरिक्त महीने का सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है। एस एस सी कैटेगरी में हमारे द्वारा एक कॉम्बैट भी लिया जा रहा है, जिस कॉम्बैट में कल दोपहर बारह बजे यह कॉम्बैट होगा। ऐसे ही कल ग्यारह बजे यूपीएससी कैटेगरी में कॉम्बैट होगा। आप referral code Ankit ten use करके उस कॉम्बैट को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको फ्री में स्कॉलरशिप तक दिए जाने का प्रावधान है, फ्री में आपको सब्सक्रिप्शन तक दिए जाने का प्रावधान है। unacademy पर आप मेरा referral code Ankit ten use कर सकते हैं और टेन परसेंट का डिस्काउंट इमीडिएटली प्राप्त कर सकते हैं। बात हो यूपीएससी की, तो यूपीएससी के अंदर भी इंडिपेंडेंस दिवस के अवसर पर आज दोपहर बारह बजे से एक सीरीज शुरू हो रही है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं using my referral code Ankit ten. कल शाम आठ बजे तक ये चलने वाली है। unacademy पर फ्रीडम ऑफर चल रहा है वर्तमान में, जिसमें आपको मात्र फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज में प्लस जीएस एंड ऑप्शनल दोनों दिए जा रहे हैं एक साल के लिए। आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। साथियों, unacademy पर तमाम प्रकार की क्लासेस, मेंटरशिप, ये सारी जानकारियां आपके लिए चल रही हैं। आप इन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। unacademy पर यूपीएससी कैटेगरी के अंदर विद्यार्थियों को किताबें जो हैं वो पूरी तरह से बीस किताबें हिंदी और इंग्लिश में छपी हुई अवस्था में उनके पास भेजी जाती हैं, आप उन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं यूपीएससी की प्रिपरेशन में आपके लिए एक पर्सनल मेंटर मिले तो आप unacademy का आइकॉनिक प्लान परचेज कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतनी ही जानकारियां सफिशिएंट हैं। फिर मिलते हैं आपके साथ में अन्य जानकारियों के साथ में अगले सेशन में। अपना ख्याल रखिएगा और ध्यान रखिएगा, बड़ों का सम्मान हो, छोटों को प्यार मिले और अपना व्यक्तित्व बेहतरीन तरीके से आप लोग विकसित कर पाएं। इस क्लास की पीडीएफ के लिए आप मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल, जो ऑफिशियल चैनल है ankit avasthi sir Unacademy, इस पर आप फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे जो पर्सनल टेलीग्राम चैनल हैं उन पर भी आपको मेरी पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, चलिए तो फिलहाल के लिए इतना ही। ख्याल रखिएगा अपना, सभी को शुभकामनाएं, धन्यवाद।